At what rate percent per annum will 2304 amounts to 2500 in two years at compound interest? अब देखो सर 2304 2304 से कहाँ गया सर? 2500 से चल गए, ठीक है। तो ये क्या कटेगा? हाँ सर देख लेते हैं, थोड़ा सा कट लेते हैं। कितना दो साल में हुआ, नहीं कटने का ज़रूरत भी नहीं है। अच्छा काट लो, तो यहाँ से कितना हो रहा है सर? चार तीन सात दूना नौ। अच्छा देखते हैं दो से कटेगा। अच्छा दो से कटेंगे तो कितना हो रहा है सर? चार पाँच बीस, चार सात अट्ठाईस, चार छः चार से कटते हैं तो चार पच्चीस सौ होता है, तो पच्चीस इंटू पच्चीस रख लो, ठीक है। तो पच्चीस इंटू पच्चीस इधर कितना हो रहा है? चार छः के चौबीस, अच्छा चार पाँच बीस और चार छः के चौबीस, चार सात अट्ठाईस, चार छः के चौबीस, तो पाँच सौ छिहत्तर और इधर आ रहा है छः सौ पच्चीस। तो इसका ये किसका स्क्वायर है सर? पच्चीस का स्क्वायर, ये किसका स्क्वायर है? चौबीस का स्क्वायर। तो ये बराबर one plus R upon hundred, ठीक है। तो यहाँ से कितना आ जा रहा है इसका स्क्वायर, तो दो साल में हुआ था compound interest तेईस सौ चार से यहाँ से आ जा रहा था, तो कितना प्रतिशत हो जा रहा है सर? क्या हम लोग पच्चीस से चौबीस कर रहे हैं, मतलब पच्चीस अपन चौबीस लिख सकते हैं? हाँ सर, पच्चीस अपन चौबीस बराबर one plus R upon hundred. तो यहाँ से क्या मिल जाएगा सर? सर यहाँ से रेट क्या मिल जाएगा सर? आर अपन हंड्रेड बराबर यहाँ से आ जा रहा पच्चीस अपन चौबीस माइनस वन मतलब एक बटा चौबीस। तो एक बटा चौबीस मतलब rate of interest equals to hundred upon चौबीस, तो चार छः चौबीस, तो चार पच्चीस सौ, तो छः से छः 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 चार चौबीस होता है, तो four raise to the power one upon six percent. ये तो नॉर्मल सी चीज़ था, ठीक है। ये S S C C G L, S S C C P O S I में आया था, Ssc cgl में आया था। Thank you, bye bye, stay tuned for the next class.